आड़ू के पौधे को और इसमें लगने वाले फ्रूट्स को किस तरह बीमारियों से बचाया जा सके, किस वक्त कौन से दवा और स्प्रे का इस्तेमाल करें ताकि पौधा और इसमें लगने वाले फल को हर किस्म के बीमारियों से बचाया जा सके। ये डिटेल आप इस वीडियो में देख सकेंगे। Aaro Ki Darakht पर वक्त पर स्प्रे ना करने से दरख्त के पत्ते मुरझा जाते हैं। रस चूसने वाले मक्खियाँ इनके पत्तों के रस चूस लेते हैं और नतीजतन इसकी ग्रोथ रुक जाती है। बाहर के मौसम में जब Aaro Ki Darakht फूल निकालते हैं तो इन पर बहुत से बीमारियों का हमला हो जाता है। इन बीमारियों से बचाव के लिए कुछ अदवियात का स्प्रे करें। फूल निकालते ही दो किस्म के अदवियात का स्प्रे करें। पहली दवाई एसिटेम्प्रामिड ले और एक लीटर पानी में इसका 10 से 15 ग्राम पाउडर डाल दें। इसके बाद लिमडा दवाई ले और इसके 20 से 25 एमएल एक लीटर पानी में डाल दें। दोनों को एक ही लीटर पानी में डालकर अच्छी तरह मिक्स करें। इसके बाद पौधे पर अच्छी तरह स्प्रे करें। हर पत्ते तक स्प्रे को पहुंचाएं। फिर 15 से 20 दिनों के बाद दोबारा इन दवाइयों को मिक्स करके एक दफ़ा फिर स्प्रे करें। इन अदवियात के इस्तेमाल से एक तो पौधा रस चूसने वाले कीड़े मकोड़ों से महफूज हो जाता है और दूसरा इसमें लगने वाले फल भी हर किस्म के कीड़े मकोड़ों से महफूज हो जाता है। अगर अभी आप अपने पौधे और फल को महफूज बनाएंगे तो फल के उतारने तक ये महफूज रहेगा और आपको सेहतमंद और अच्छी फल मिलेगी। वीडियो देखने का शुक्रिया। खुदा हाफिज़।